ऑल राइट, सो इस वीडियो के अंदर आपका भाई आपको उसके पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने वाला है मास्टरबेशन को लेके। इंटरनेट पे बहुत ज्यादा मिसगाइडिंग इंफॉर्मेशन है इस टॉपिक को लेके। कोई कहता है सुबह हिलाओ, शाम को हिलाओ, कभी भी हिलाओ, कोई दिक्कत नहीं है। कोई कहता है हिलाने से अंधे हो जाते हैं।
कुछ भी कुछ भी।
अब इस वीडियो में मैं आपको जो भी बताने वाला हूं ना वो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने इन्हें एक्सपीरियंस किया है और उसके बाद आपको बता रहा हूं। ट्रस्ट मी, मैं बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलूंगा। एक टाइम पे ना मैं इससे एडिक्टेड था, मतलब जब मैं मे बी 16 का था तब ऐसे हालात हो चुके थे कि भाई मास्टरबेशन किए बिना नींद नहीं आती थी। मतलब लिटरली मैंने दिन में 2-3 बार भी किया है, मंथ में एक बार भी किया है, 6-6 महीने तक भी कंट्रोल किया। तो मुझे एग्जैक्टली पता है कि कौन सी चीज एक्चुअली मुझे हार्म कर रही है और कौन सी चीज मुझे बेनिफिट दे रही है। और इन चीजों से मुझे एक रफ आइडिया लग गया कि मास्टरबेशन एक्चुअली बैड है या नहीं है। अब शुरू करते हैं तब से जब ये चीज दिन में 2 से 3 बार कर रहा था मैं। बाबा जब पहली बार किया ना तब समझ में आया कि भाई इश्क का रंग ना लाल नहीं है, सफेद है। और जब पहली बार किया ना तब कतई मेरे मुंह से यही चीज निकली थी।
बवाल चीज है बे, साला सिस्टम मिल जाता है।
बट ये जो मजा है ना वो मजा लेने की आदत बन गई थी। अब मैं बस मौके की तलाश में रहता था कि जैसे ही मेरे घर वाले घर से जाए और मैं मेरा नोकिया सी वन जीरो वन निकालूं और फोन लगाऊं और ये चीज कर लूं। जो चीज हमें प्लेजर देती है ना वो कब हमारी एडिक्शन बन जाती है ये आप सोच तक नहीं सकते। अब ये ना रूटीन बन गया था, एक बार सुबह, एक बार रात और कभी कभी दोपहर में भी। होम्योपैथी दवाई बना दी थी कि बाबा डोज तो पूरा करना पड़ेगा। अब ये चीज करते करते एक साल हो गया और एक साल के बाद मैंने ये चीज नोटिस की कि मेरे शरीर की ना क्यों, सबसे पहली चीज वीकनेस, हद से ज्यादा वीकनेस फील होने लग गई थी। सेकंड चीज लोनलीनेस, बिकॉज ये चीज करने के लिए आपको अकेले रहने की आदत हो जाती है और अगर आपको आदत हो चुकी है ना अकेले रहने की तो आप किसी और के पास भी जाके नहीं बैठोगे। और आप अंबानी तो हो नहीं कि अगर आप लोगों के पास नहीं जाओगे तो लोग आपके पास आएंगे, तो ये लोनलीनेस भी खाने लगी थी। तीसरा, मेरा माइंड वाज फक्ड अप, क्योंकि बस दिन रात यही चीजें चल रही है दिमाग के अंदर, कौन सी नई पॉर्न आने वाली है, कौन सी नई कैटेगरी की देखेंगे, कब रात होगी, बस यही सारी चीजें दिमाग में चल रही है। अब आप पूछोगे भैया इससे पढ़ाई पे कोई इफेक्ट तो नहीं पड़ा? देखो पढ़ाई पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ा क्योंकि पढ़ाई मैं करता ही नहीं था। इधर से दिमाग निकलेगा तो बुक्स में जाएगा ना। चौथा, फोकस डिक्रीज हो चुका था क्योंकि दिमाग में यही चीजें चल रही थी ना, तो मैं कहीं पे भी प्रॉपरली फोकस नहीं कर पा रहा था। और पांचवी चीज, इसके जो साइड इफेक्ट है ना वो मेरे फेस पे भी दिखने लग गए थे, डार्क सर्कल हो चुके थे और स्किन बहुत ज्यादा डल दिख रही थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे भर जवानी में बुढ़ापा छाया हो। सेल्फ कॉन्फिडेंस गिर रहा था और लोगों से बातें करना सब बर्बाद हो रखा था। देखो अगर मैं ये चीजों को स्टॉप नहीं करता ना तो मुझे लगता कि ये नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है। बट मैंने इन चीजों को स्टॉप करने की कोशिश की। मैंने सोचा यार ये वीक में एक या दो बार किया जाए तो क्या होता है। मैंने जब इसे वीक में वंस या ट्वाइस करना शुरू किया ना तो मैंने एक चीज नोटिस की कि ये मेरे लिए कंप्लीटली हेल्दी है।
मुझे कोई थकान नहीं हो रही, कोई इश्यू नहीं आ रहा। और मेन चीज जो मेरी एडिक्शन थी, जो मेरी हैबिट बन चुकी थी ना, अब वो हैबिट नहीं रही, क्योंकि अब मैं इसे कंट्रोल कर लेता था। वीक में एक बार, दो बार मेरे हाथ में था, आराम से कंट्रोल कर लेता था इस चीज को। और बार बार ये चीज दिमाग में भी नहीं आती थी कि भाई मास्टरबेट करना है, मास्टरबेट करना है, मास्टरबेट करना है, कुछ दिमाग में नहीं आता था। तो हाँ, मेरे लिए once a week quite healthy था, but still I was consuming porn. अभी तक मेरी जो पॉर्न देखने की आदत थी ना, वो नहीं छूटी थी। हर दो तीन दिन में बस दिमाग में ये थॉट आते थे, भाई अब कौन सी नहीं आई है। And trust me, excessive porn देखना is not good for your mental health. अब ये जो पॉर्न का एडिक्शन था ना, उससे बाहर आने के लिए मैंने एक और टफेस्ट चीज चूज करी, वो थी नो फैप एक महीने के लिए। मतलब एक महीने तक आपको मास्टरबेट नहीं करना है, पॉर्न नहीं देखनी है, कुछ ऐसी चीज नहीं करनी जिससे आपको मास्टरबेट करने का मन करे। सच बताऊं, पहले चार पांच दिन ना मैं बहुत मोटिवेट रहा, मतलब अंदर से एक आग थी कि भाई ये तो आराम से कर लूंगा। लेकिन पांच छह दिन बाद पता है क्या हुआ, मेरा ध्यान बस उसी जगह पे जाके मास्टरबेट करना है, मास्टरबेट करना है, मेरा ध्यान वहां से हट ही नहीं रहा था। पांच से जो दसवें दिन तक का जो टाइम था ना, वो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटिंग टाइम था, क्योंकि बहुत चिड़चिड़ा हो गया था मैं। और उस वक्त मुझे यह पता चला कि मेरा जो माइंड है ना, ये पूरी तरह मेरे कंट्रोल में नहीं है। हाँ, माना थोड़ा मेरे कंट्रोल में है कि मैं इसे एक वीक कंट्रोल कर सकता हूं, दो वीक कंट्रोल कर सकता हूं, लेकिन कंप्लीटली जो मेरे हाथों में होना चाहिए ना, वो मेरे हाथ में नहीं है। बट दस दिन के बाद चीजें चेंज हुई, मुझे ना मेरे माइंड को डाइवर्ट करना आ गया इस मास्टरबेशन से। उसके बाद बीस दिन निकले, तीस दिन निकले और मैंने मास्टरबेट नहीं किया। अब जब मैंने इसे तीस दिन स्टॉप किया ना, तो मैंने बहुत सारे चेंजेस देखे मेरी बॉडी के अंदर। सबसे पहला चेंज था जो एनर्जी लेवल है ना, बाबा नेक्स्ट लेवल पे थे वो। मैं बहुत ज्यादा प्रोडक्टिव बन गया था। मेरा जो दिमाग था ना, ये मेरा बेस्ट फ्रेंड बन गया था। एक से बढ़ के एक बिजनेस आइडिया आ रहे थे, बिकॉज मेरा ध्यान कहीं और चीजों पे नहीं था, मेरा फोकस मेरे एम पे ही था कि मुझे कुछ बिजनेस करना है। अब ये जो नो फैप है ना, ये एक्चुअली काफी ज्यादा इफेक्टिव है और मैं आपसे ना रिक्वेस्ट करूंगा, एक बार लाइफ में तीस दिन के लिए इस चीज को स्टॉप करके देखो, आप कुछ ना कुछ शानदार चेंज जरूर नोटिस करोगे। आप कोशिश करके जरूर देखो, मंथ में एक बार करना या दो मंथ में एक बार करना, बट इसके लिए आपका मेंटली स्ट्रांग होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ये हर एक इंसान नहीं कर पाएगा। अगर आप इसके एडिक्टेड होना तब तो आप बिल्कुल नहीं कर पाओगे। तो अगर आप इस स्टेज पे हो कि आप वीक में एक बार कर रहे हो या फिर दो वीक में एक बार कर रहे हो, तो ये चीज आप आज से ही ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर आप डेली हैबिट में होना कि रोज दो तीन बार हो रहा है, तो पहले इस चीज को वीकली बेसिस पे लेके आओ और उसके बाद एक बार ये जरूर ट्राई करना। बट अगर मैं आपको ऑन एन एवरेज बताऊं ना, तो वीक में एक बार करना मेरे को कोई इश्यू नहीं दे रहा था, कोई थकान नहीं, कोई इश्यू नहीं दे रहा था मुझे। लाइफ के ना मजे चल रहे थे। बट स्टिल मैं आपको एक बार जरूर वापस रिमाइंड कराऊंगा कि ये जो नो फैप है ना, एक महीने के लिए जरूर ट्राई करना। मास्टरबेशन बुरी चीज नहीं है अगर एक लिमिट में की जाए और जब आपकी बॉडी डिमांड कर रही हो ना तब की जाए। लोग क्या कर रहे हैं पता है, लोग पॉर्न देख रहे हैं, फलाना चीजें देख रहे हैं, ऐसी वेब सीरीज देख रहे हैं जिससे वो खुद एक्साइटेड हो जाते हैं और फिर मास्टरबेट करते थे। उनकी बॉडी ने डिमांड नहीं किया, लेकिन उनके अंदर की जो चुल है ना उसकी वजह से मास्टरबेट हो रहा है। हर चीज की एक लिमिट होती है, इस चीज की भी एक लिमिट है। अगर आप वो लिमिट क्रॉस करोगे ना तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ जाएगी। जैसे अगर आप दिन में तीन बार कर रहे हो, चार बार कर रहे हो, तो आपको क्या लग रहा है सब नॉर्मल है, बाबा आगे जाके बैंड बजने वाली है। और मेरा ये वीडियो बनाने का एक ही मकसद था कि आपको पता चल पाए कि Week Main Kitni baar करने से आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं होंगे, क्या आपके लिए हेल्दी है, मास्टरबेशन कितना करना चाहिए, ये रफ आइडिया आपको मैं इस वीडियो के थ्रू दे पाऊं। और इस वीडियो में मैंने मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस पूरा शेयर कर दिया है आपसे। I hope आप बहुत स्मार्ट एंड इंटेलिजेंट हो और आप ये समझ पाओगे कि कौन सी चीज आपके लिए बेस्ट वर्क करने वाली है। I hope आपको आज का मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपका भाई ऐसे ही वीडियोस बनाता रहता है आपके लिए जो आपके बहुत काम आने वाली है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।